2025 में Bihar में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल पूरी तरह सक्रिय हो चुके हैं और इसी बीच आपको बता दें कि बीते दिन भारतीय जनता पार्टी ने Bihar में अपना नया प्रदेश अध्यक्ष चुन लिया है। ऐसे में अब सवाल यह उठता है कि आखिर कौन है वो शख्स जो बिहार BJP के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary की जगह ली है। तो चलिए अब आपको विस्तार से बताएंगे। साथ ही आपको बता दें कि बिहार BJP के नए प्रदेश अध्यक्ष को Bihar के सीएम और जदयू प्रमुख नीतीश कुमार भी पसंद करते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने dilip jaiswal को Samrat Choudhary की जगह बिहार BJP का अध्यक्ष बनाया है। उन्होंने बिहार भाजपा की कमान ऐसे समय संभाली है जब अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। वहीं भाजपा सूत्रों का कहना है कि Samrat Choudhary को पार्टी की कमान देकर Bihar में पार्टी और एनडीए गठबंधन को कोई लाभ नहीं मिला। वे लोकसभा चुनाव में यादवों के बाद ओबीसी में दूसरे सबसे बड़े समूह कुशवाहा समुदाय के मतदाताओं को आकर्षित करने में भी विफल रहे। dilip jaiswal को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का करीबी माना जाता है। वो वर्तमान में नीतीश कुमार की सरकार में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री हैं। वो Bihar के खगड़िया जिले से आते हैं और वैश्य समुदाय के एक मजबूत नेता माने जाते हैं। Bihar में हाल ही में हुए जाति आधारित सर्वेक्षण के अनुसार ये सबसे बड़ी जाति है जिसकी आबादी 36% से अधिक है। dilip jaiswal लगातार लगभग 20 वर्षों तक बिहार भाजपा के कोषाध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुके हैं। भाजपा ने उन्हें सिक्किम भाजपा का प्रभारी बनाया था। वो किशनगंज स्थित माता गुजरी मेमोरियल मेडिकल कॉलेज के एमडी भी हैं। पिछले सप्ताह उन्होंने अपने ही विभाग में भ्रष्टाचार का आरोप लगाकर खलबली मचा दी थी। उन्होंने कहा था कि राजस्व विभाग में बिना पैसे के कोई काम नहीं हो रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि भाजपा के नए अध्यक्ष dilip jaiswal 3 बार एमएलसी रहे हैं। उन्होंने 2022 में पूर्णिया, किशनगंज और अररिया जिलों को मिलाकर बनी विधान परिषद की सीट पर जीत कर चौंका दिया था। इस चुनाव में मुखिया, पंचायत समिति, जिला परिषद सदस्य और वार्ड के चुने हुए प्रतिनिधि वोट करते हैं। इस चुनाव में वो सबसे अधिक वोट से चुनाव जीते थे। dilip jaiswal ने मुखर होकर सीमांचल में हिंदुत्व की राजनीति की है और यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी ने 2014 के चुनाव में उन्हें किशनगंज जैसी मुस्लिम बहुल लोकसभा सीट से टिकट दिया था। वो 2 लाख से अधिक वोट से चुनाव हार गए थे। dilip jaiswal की हालांकि राज्यव्यापी छवि नहीं है। उन्हें कभी भाजपा के कद्दावर नेता सुशील मोदी का करीबी माना जाता था और यही वजह है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी उन्हें बेहद पसंद करेंगे।
राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री dilip jaiswal ने Samrat Choudhary की जगह ली। BJP ने उन्हें Bihar BJP का प्रदेश अध्यक्ष बनाया है, क्योंकि अगले साल यानी कि 2025 में Bihar में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और जो उम्मीद पार्टी को Samrat Choudhary से थी, लोकसभा चुनाव में Samrat Choudhary उन उम्मीदों पर खरे नहीं उतर सके और यही वजह रहा कि पार्टी ने अब अपना अध्यक्ष बदल दिया है और ऐसे में dilip jaiswal के कंधों पर जिम्मेदारी आ गई है, क्योंकि अगले साल विधानसभा का चुनाव होने वाला है और ऐसे में सबकी नज़र उन पर होगी और खासकर पार्टी के आला कमान की।